सुप्रम कोट से सामने आई जहां राम मंदर को लेकर आयोध्या जमीन विवाद को लेकर सुप्रम कोट की तरफ से इस मामले में आखरी सुनवाई की पहली तारीख दे दी गई है वो दस जनवरी है जी यां दस जनवरी जब नई बेंच बैठेगी और आयोध्या विवाद मे सुनवाई करेगी और वो bench आगे कि सुनवाई की रूप रेखा भी तै करेगी कि रोज सुनवाई होगी आयोध्याजमीन विबाद मामले में या फिर रुटीन में सुनवाई की जाएगी आज क्या हुआ कोट में ये समझिए पांच सेकेड में कॉट ने अपना फैसला सुना दिया अदालत की तरफ से सुनवाई की नई तारीольш 10 जनवरी तै की गई है जिस्टिस रंजन गोगोई जिस्टिस एसके कॉल किपीछ ने 10 जनवरी नई तारीख तै की तीन जजों की नई बेंच में आयोध्या केस को भिजने का फैसला लिया गया है दस जनवरी से पहले तीन जजों की नई बेंच में कौन-कौन शामिल होगा ये पता चल जाएगा और फिर दस जनवरी से ये तीन जजों की बेंच जो इस मामले में सुनवाई करेगी और साथ ही रूपरेखा 10 जिन्वरी को ते कर ली जाएगी कि मामले में सुनवाई कैसे करनी है डेली बेसिस के हिसाब से करनी है रोज सुनवाई होगी या फिर रूटीन में सुनवाई की जाएगी